यहाँ थमने नहीं वाली है, क्योंकि बीजेपी बार बार लॉ एंड ऑर्डर क्या बात की, की बात उठा रही है और कहीं ना कहीं ये जाकर सही बैठता है, क्योंकि 2018 में जिस तरह की वायलेंस हमने देखी पंचायती चुनाव में, उसके बाद कोई जस्टिस नहीं हुआ है, क्रैकडाउन नहीं हुआ है। जिन्होंने भी वो कहर बरपाया उस वक्त, और कम से कम चौंतीस प्रतिशत ऐसी सीटें थी जहां पर कोई किसी ने कंटेस्ट ही नहीं किया तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ। और ये बात आई थी कि तृणमूल कांग्रेस के कार्डर की सरेआम गुंडागर्दी दिख रही थी, वहां पर बॉम्ब फेंके जा रहे थे, लड़ाई हो रही थी, कैंडिडेट्स को इंटिमिडेट किया जा रहा था, इस सब का हवाला दिया बीजेपी ने। तो क्या ElectionCommission इस सब का समीकरण करेगी, इस सबको संज्ञान में लेगी? और वहीं तृणमूल कांग्रेस कह रही है कि देखिए आप जानबूझकर लॉ एंड ऑर्डर को उठा रहे हैं, यहां तो सब कुछ सही चल रहा है, बीजेपी की आई और फिर यहां पर वायलेंस की लहर दौड़ गई है। तो ये घमासान भी चल रहा है आशिका।
बिल्कुल, देखिए जो लॉ एंड ऑर्डर है ये बड़ा मुद्दा है। मैं आपको बता दूं कि कोलकाता के जो पुलिस कमिश्नर हैं कल भी उन्हें तलब किया था इसी ने, आज भी वो आए हैं बैठक में। आज गृह सचिव, मुख्य सचिव सबके साथ काफ़ी लंबी जो है वो मुलाकात रही।
हम्म
जाहिर है कि कानून व्यवस्था को लेकर के चिंता जाहिर की है चुनाव आयोग ने। हालांकि अब जो है सुरक्षा को लेकर के चुनाव आयोग ने कहा है कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों।
हम्म
तो बीजेपी की तरफ से जो अभी बड़ी घटनाएं हुई हैं उनकी चर्चा कल की गई थी बैठक में।
जी।
आनंद।
जी, राजीव बनर्जी बाहर आते हैं, क्या होता है राजभवन में, क्या कहते हैं वो, क्या वो बीजेपी ज्वाइन करेंगे या कोई और बड़ा ऐलान करेंगे, देखते हैं। आशिका, बहुत बहुत धन्यवाद आपके अपडेट के लिए। वहीं मैं जाते जाते अखाड़ा में आपको बता दूं कि दिलीप घोष जो west bengal बीजेपी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने बहुत बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि बंगाल में जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे लोग इस बात से डर लग रहा, डर सता रहा है कि वो निष्पक्ष वोट डाल पाएंगे या नहीं। बीजेपी ने यह भी कहा है कि बॉर्डर इलाकों में वोटर लिस्ट की जांच होनी चाहिए, क्योंकि उनका आरोप है कि कम से कम पांच लाख रोहिंग्या मुसलमानों को वोटर आईडी कार्ड दिए गए हैं। और ये उन्होंने ये भी कह डाला कि देखिए जेपी नड्डा जी के कॉन्वॉय में जब अटैक हुआ था वो रोहिंग्या मुसलमान थे। ये बहुत सारी इलीगल इन्फिल्ट्रेशन जो है जिसको कि मौका दिया जाएगा, इस पर क्रैकडाउन जरूरी है। अखाड़ा में फिलहाल बस इतना ही। खबरों का सिलसिला News18 पर जारी रहेगा।